नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल शैक्षिक पटल पर। कौन है निद्रा देवी जिनके मंत्र जाप से आती है गहरी नींद और बुरे सपने भी नहीं सताते। इनके ही वरदान से चौदह साल तक नहीं सोए थे लक्ष्मण जी। क्या आप निद्रा देवी के विषय में जानते हैं? निद्रा देवी से जुड़े मंत्रों का जाप कर आप बहुत अच्छी शांत नींद पा सकते हैं। निद्रा देवी के जन्म से जुड़ी क्या है पौराणिक कथा, उनकी किस मंत्र के जाप से नींद अच्छी आती है और बुरे सपने नहीं आते। रामायण में लक्ष्मण की निद्रा देवी से संबंधित भी कहानी भी हम आपको बताएंगे। पुराणों में कई ऐसे देवी देवता वर्णित हैं जो हमारे स्वास्थ्य से जुड़े हैं। उनमें से ही एक है निद्रा देवी। निद्रा देवी नींद की देवी हैं। आपने योग निद्रा के विषय में जरूर सुना होगा। यह ध्यान की एक ऐसी अवस्था है जिसमें लोग नींद में ध्यान करते हैं और हमारे अधिकतर देवी देवता योग निद्रा की ही अवस्था में रहते हैं। भगवान विष्णु की इसी अवस्था से निद्रा देवी का जन्म हुआ है। क्या है पूरी कथा, सबसे पहले चलिए इस बारे में जानते हैं। मार्कंडेय पुराण के अनुसार जब सृष्टि के आरंभ में हर ओर जल ही जल था और उस जल में भगवान विष्णु शेषनाग की सैया पर योग निद्रा की अवस्था में लेटे थे, तो उनकी नाभि से कमल प्रकट हुआ जिस पर ब्रह्मा जी विराजमान थे। तभी विष्णु जी के कानों की मैल से दो भयानक राक्षस मधु और कैटभ पैदा हुए, जो ब्रह्मा जी को खाने के लिए दौड़ पड़े। अपने प्राण बचाने के लिए ब्रह्मा जी विष्णु जी से गुहार लगाए, लेकिन विष्णु जी योग निद्रा में लीन थे। तब प्राणों को संकट में देख ब्रह्मा जी ने योग माया की स्तुति प्रारंभ की। जब ब्रह्मा जी की स्तुति से प्रसन्न होकर देवी योग माया भगवान विष्णु जी के नेत्रों से निकलकर उनके सम्मुख उपस्थित हुई, तब भगवान विष्णु निद्रा से जागे और उन्होंने मधु और कैटभ का वध किया। यही देवी योग माया को निद्रा देवी कहा गया है, जो नींद की देवी भी मानी जाती है। माना जाता है कि अगर ये देवी किसी से प्रसन्न हो जाए तो ऐसा व्यक्ति सपनों में भविष्य की घटनाओं को देख सकता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार वनवास के चौदह वर्षों में लक्ष्मण रखवाली करने के कारण सो नहीं पाए थे। इस कारण उन्हें गुडाकेश भी कहा गया। वनवास जब शुरू हुआ तो पहली रात ही निद्रा देवी लक्ष्मण जी के सपने में आई। लक्ष्मण जी ने निद्रा देवी से अनुरोध किया कि उन्हें ऐसा वरदान दें कि पूरे वनवास के दौरान उन्हें नींद ही न आए। निद्रा देवी ने कहा, अगर तुम्हारे बदले कोई चौदह वर्ष तक सोता है तो ये वरदान तुम्हें प्राप्त हो सकता है। लक्ष्मण ने निद्रा देवी को अपनी पत्नी उर्मिला का नाम सुझाया। उर्मिला ने लक्ष्मण के बदले पूरे वनवास के दौरान सोना स्वीकार किया। वह चौदह वर्ष तक सोती रही और लक्ष्मण जागते रहे।
निद्रा देवी से जुड़े सपनों, नींद और बुरे सपनों से जुड़े मंत्र जानिए। निद्रा देवी गहरी नींद के लिए जानी जाती है और उनसे जुड़ा मंत्र रात्रि सूक्तम कहलाता है। आजकल लोगों को अच्छी जीवन शैली नहीं होने के कारण रात में अच्छी नींद नहीं आती है। ऐसे में वो बिस्तर पर जाने से पहले या सोने से पहले रात्रि सूक्त का तीन बार जप करें तो उन्हें सोने में मदद मिलेगी। मंत्र कुछ इस प्रकार है। या देवी सर्वभूतेषु निद्रारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इसका अर्थ है कि जो देवी सभी प्राणियों में आराम नींद के रूप में विराजमान है, उनको तीन बार नमस्कार है। निद्रा देवी का दूसरा मंत्र, ताकि नींद आने पर भयानक सपने ना आए, बुरे सपने ना आए, इसके लिए आप इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। रामम स्कंदम हनुमंतम वैनतेयम वृकोदरम शयने या स्मरे नित्यम दुस्वप्न प्रय सत्य नश्यति। इस मंत्र का अर्थ है सोते समय मनुष्य द्वारा श्री राम, कार्तिकेय, हनुमान, गरुड़, भीम का स्मरण करने पर उसके बुरे सपनों का नाश होता है। इसके अलावा अगर आप नीचे निम्नांकित मंत्र का भी जाप करें, रात में हाथ पैर धोकर बिस्तर पर पूर्व दिशा की ओर मुख करके इक्कीस बार करते हैं तो डरावने सपने आने बंद हो जाते हैं। वाराणस्या दक्षिणे तु कुक्कुटो नाम वै द्विजः तस्य स्मरण मात्रेण दुःस्वप्न सुखदो भवेत्। डरावने सपनों से अगर आप परेशान रहते हैं तो नींद में जाने से पहले आप इस आध्यात्मिक मंत्र ओम सा ता ना मा का जप कर सकते हैं। यह मंत्र दिमाग को शांत रखता है। गहरी नींद के लिए हर हर मुकुंदे मंत्र का जाप कर सकते हैं। दुर्गा सप्तशती का यह मंत्र उनके लिए प्रभावकारी है जिनकी नींद बीच में ही टूट जाती है। निद्राम भगवती विष्णु अतुलाम तेजसा प्रभु। अगर रोग की वजह से नींद नहीं आ रही तो इस मंत्र का जाप करें। अच्युतानंत गोविंद नमोच्चारण भेषजात नश्यन्ति सकलाः रोगाः सत्यम सत्यम वदाम्यहम्। जिसके अथाह सागर में हम अपने समस्त दुख, द्वंद्व, परेशानियों को एक बार ही डुबो देते हैं और फिर स्वस्थ, स्फूर्तिमय, तरोताजा होकर नवशक्ति के साथ जीवन पथ पर चलने लगते हैं। प्रकृति की कैसी महान then है निद्रा मनुष्य के लिए। शेक्सपियर ने कहा है कि निद्रा प्रतिदिन के जीवन के लिए मृत्यु, कठिन परिश्रम के लिए स्नान, घायल मस्तिष्क के लिए शांतिदायिनी औषध और क्षतिपूर्ण शरीर के लिए अमृत कुंड है। वस्तुतः मृत्यु के अनंतर भी हम एक लंबे विकास की स्थिति में होते हैं और जिस तरह हंसते खेलते शिशु के रूप में पुनः जीवन धारण करते हैं, उसी तरह प्रतिदिन नींद के बाद भी नव चेतना, नव जीवन प्राप्त कर अपने कामकाज में लग जाते हैं। कैसा अद्भुत खेल है यह, कैसी महान कृपा है निद्रा देवी की मनुष्य पर।
वह थका हारा चूर चूर होकर संसार की परेशानियों से क्लांत होकर निद्रा देवी की गोद में सोता है, लेकिन नवशक्ति, स्फूर्ति, नवजीवन, प्रसन्नता, उत्साह लेकर उठता है। इस महान उपकार के बदले हमें कुछ भी नहीं देना पड़ता। नित्य नवजीवन प्राप्त करने का हमारा कैसा जन्म सिद्ध अधिकार है, जिसकी तुलना में संसार में कोई भी पदार्थ समर्थ नहीं है। यदि कुछ दिनों मनुष्य को लगातार जगना पड़े तो उसकी मृत्यु हो सकती है, वह पागल हो सकता है। कितनी आवश्यक है नींद हमारे जीवन के लिए। निद्रा प्रकृति देवी का निःशुल्क उपहार है, जिसके लिए हमें कुछ खर्चना नहीं पड़ता, ना कोई कष्ट उठाना पड़ता है, ना कुछ करना पड़ता है। लेकिन फिर भी हमने से बहुत इसका लाभ नहीं उठा पाते। उन्हें निद्रा की शिकायत बनी रहती। कई बार नींद के लिए हम कृत्रिम उपाय करते हैं, लेकिन उसका यह लाभ नहीं उठा पाते जो सहज रूप में नींद आने पर प्राप्त होता है। नींद के लिए शास्त्रकार ने कुछ नैतिक आवश्यकताएं बताते हुए लिखा है, जो मनुष्य सदाचारी है, विषय भोग से निष्प्रिय और संतोष से तृप्त है, उसको समय पर निद्रा आए बिना नहीं रह सकती। सचमुच सदाचारी विषय भोगों से निष्प्रिय संतोषी व्यक्ति ही निद्रा का वास्तविक लाभ उठा सकता है। उसे समय पर निद्रा आएगी। जिस तरह समय पर सूरज डूबता है, रात्रि होती है, हमें नींद क्यों नहीं आती? अनिद्रा की बीमारी समाज में क्यों फैलती जा रही है? इसलिए कि हमारा आचरण दूषित होता जा रहा है। हम विषय भोगों में रात दिन आसक्त रहते हैं। असंतोष की न बुझने वाली ज्वाला हमारे अंदर दहकती रहती है। फिर हम कैसे हमें नींद आएगी? इसमें कोई संदेह नहीं कि स्वस्थ नींद के लिए शरीर और मन का स्वस्थ संतुलित होना, व्यवस्थित दिनचर्या आवश्यक है। जो जीवन के सहज क्रम को छोड़कर किसी भी क्षेत्र में अति करते हैं, उन्हें अनिद्रा की शिकायत होना स्वाभाविक है। बहुत से व्यक्ति स्वभाव से अत्यधिक चिंतनशील प्रकृति के होते हैं। दिन रात उनका दिमाग किसी न किसी उधड़बून में लगा रहता है। ऐसे लोग चरपाई पर पड़कर करवटें बदलते हैं, चुपचाप होकर पलकें बंद करते हैं, किंतु उनके चिंतन का क्रम एकांत पाकर अधिक तीव्र होता है और उन्हें नींद नहीं आती। इसके विपरीत दिन भर का हारा थका मजदूर कठोर भूमि में तत्काल सो जाता है, क्योंकि वह चिंतन के अगर आप शैक्षिक पटल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने बहुमूल्य सुझाव कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। आपके सुझावों का, विचारों का हमें इंतज़ार रहता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, अपने दोस्तों, मित्रों, रिश्तेदारों में शेयर करें, उनसे सब्सक्राइब करवाएं। धन्यवाद, नमस्कार।